तो मैं आपके लिए अज बहुत बड़ी न्यूस ने के आई हूं कि इंडियन नेवी ने जो है एक्जाम जो नया लांच किया है तो बहुत ही चल्द आपको इसका नॉटिफिकेशन जो है वो मिलेगा इंडियन नेवी इस गोइंट वो बेनिफिशन फॉर ओल्द सब बड़ी बात जो है कि इंडियन नेवी के द्वारा ये जो है निउस दी गई है नेक्स्ट अगर हम देखिए सिमिलर टू किसके साथ ये सिमिलर होगा जैसे हमारा एफकेट का एक्जाम होता है विच इस कंडुक्टेट बाइ इंडियन एर फोर्स फोर मैन और वोमन उसी की तरह जो है हमारा ये आई एन एटी एक्जाम होगा जो कि दोनों के लिए होगा for men and as well as for the woman so this is a good news especially for the female aspirants वाई इस एक्जाम को क्यों लॉंच किया गया इस एक्जाम के लिए क्यों उन्होंने सोचा क्योंकि बहुत सारे aspirants होते थे जिनको बहुत ज़ादा इच्छा होते थे की उनको Indian Navy join करना है लेकिन उसको joining करने के लिए उनको बहुत ही limited chances मिलते थे तो उसी चीज को देखते हुए ईन्होंने teles 65 उननीचे दैल मिलेकिंतु पैल आई एची वोई तो और इसकीन जो है female aspirants के लिए भी एक्जाम होगा तो girls के लिए बहुत ही good news है जो की नेवी में जाना चाहती है इसके इलावा हम अगर देखें तो Indian Navy ने ये confirm कर दिया है Defense Minister Nirmala Sikaravan उन्होंने ये proof कर दिया है for Indian Navy entrance exam I and ET के लिए जिसमें क्या होगी officers entry होगी और जैसे हमारा F-CAT का exam होता है Air Force के लिए वैसे ही Navy का exam होगा I and ET ठीके और इसमें देखिये अगर मैं आपको बताओं कि this include five different officers entries it will be online exam like the Indian Navy as an join the Indian Navy as an officer for the pilot, observer, logistic, naval, armament तो ये सारे जो होगे वहाँ पे आपको मोका मिलेगा कि ये सभी के लिए आप apply कर सकते हैं और officer की अगर entry होगी तो obvious है कि आपको महिनत भी करनी है और जैसे ये exam के related कोई भी latest notification आता है तो हम जो है आपको जरूर जो है update करेंगे आप इसको like कीजिए, share कीजिए और हमारे चैनल को अगर आपने अभी तक subscribe नहीं किया है तो जल्दी से subscribe कर लीजिए ताकि latest notification जो है वो आपको मिलता रहे तो इसे के साथ आज का वीडियो यहीं से मापत होता है next वीडियो में next आपको latest news के बारे में बताएंगे so thank you so much and all the very best